Welcome learners, welcome to Alpha Learning. So today we are discussing about building material. So आपका जो building material BMC subject है, Building Material and Construction, उसके एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक Bricks के बारे में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। सो Bricks के बारे में जो भी छोटी से बड़ी चीज़ें हैं सारा कुछ आज हम लोग पढ़ेंगे। सो Bricks, ऐसा कहा जाता है कि किसी भी बॉडी में जैसे सेल्स होते हैं या कोशिकाएँ होती हैं, उसी तरह किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए Bricks उतने ही इम्पॉर्टेंट होते हैं। उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट जो होती है वो Bricks होती हैं। सो टाइप्स ऑफ ब्रिक की अगर मैं बात करूं, सो आपके पास दो टाइप के ब्रिक होते हैं, that is first is traditional brick, the second is modular brick. Traditional brick नाम से ही आपको समझ में आ रहा है, ट्रेडिशनल मतलब कोई ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए चला आ रहा, मतलब ट्रेडिशनल ब्रिक के साइज जो होते हैं वो प्लेस टू प्लेस वेरी करते हैं, okay, varies place to place. और इनकी जो लेंथ होती है वो 20 टू 25 सेंटीमीटर वेरी करती है, विड्थ जो होती है 10 टू 13 सेंटीमीटर वेरी करती है, and the thickness varies from 5 to 7.5 centimetre. But the commonly adopted nominal size of traditional bricks is 23 centimeter into 11.4 centimeter and 7.6 meter, और इंचेस में 9 into 4.5 and 3 inches. So, uh, ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये पेपर में बहुत बार पूछा गया है, traditional size of modular brick, sorry traditional brick का जो साइज है वो पूछा गया है। Now the next is modular brick. Modular brick की अगर मैं बात करूं, मॉड्यूलर Bricks वो Bricks होते हैं जो Bureau of Indian Standard Institution के द्वारा, जो एक प्रॉपर साइज बताया गया है उस, उसको कॉन्फर करते हैं। सो, वो जो होते हैं BIS को फॉलो करते हैं और उनका जो साइज होता है that is 20 centimetre into 10 centimetre into 10 centimetre. This is the nominal size of the modular brick, while the actual size of that brick is 19 centimeter into 9 centimeter into 9 centimeter. यहाँ पर आपको एक सेंटीमीटर का डिफरेंस दिख रहा होगा, उसमें बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना। उसमें जो हिंदी में बोलते हैं मसाला जो भरा जाता है या मोर्टार जो भरा जाता है उसकी जो थिकनेस होती है वो मोर्टार की थिकनेस एक सेंटीमीटर उसमें जोड़ी जाती है चारों तरफ से, तो वो 20 इंटू टेन इंटू टेन हो जाता है। अदरवाइज जो एक्चुअल साइज ऑफ ब्रिक होता है वो 19 इंटू नाइन इंटू नाइन सेंटीमीटर होता है। सो ये होता है हमारा modular brick. The next is composition of brick. Brick जो होता है वो बनता किस चीज से है? ब्रिक के बारे में हम लोग सब कुछ पढ़ रहे हैं तो ये भी हमें जानना होगा वो बनता किस चीज से है। तो बहुत सारे मटेरियल मिलाकर ब्रिक बनता है। The first is silica.
that is S I O two. S I O two जो सिलिका होता है ये 50 टू 60% आपको मिलाया जाता है, अ, ईंटे में, एक ईंट बनाने में। और ये इसका काम क्या होता है, that is provide shape and increase the cohesion between the particles. जो दो पार्टिकल्स होते हैं जब मिट्टी बनाई, अ, जो ली जाता है उसका जो, अ, रॉ मटेरियल है उसको जोड़ने का काम करता है आपस में सिलिका। तो ये होता है। और अगर आपके दिमाग में ये भी क्वेश्चन आ रहा होगा अगर सिलिका की मात्रा बढ़ जाए तो क्या होगा, तो अगर सिलिका की मात्रा बढ़ जाती है तो हमारा जो ईंट है वो ब्रिटल हो जाएगा। ब्रिटल का मतलब होता है भंगुर, हिंदी में बोलते हैं, मतलब कांच जैसा हो जाएगा, मतलब टकराने पर बिल्कुल चकनाचूर हो जाएगा और वो यूजलेस हो जाएगा, किसी काम का नहीं होगा, क्योंकि उसमें ऑब्वियस सी बात है ये कोहेशन बढ़ाता है तो कोहेशन लेस हो जाएगा। कोहेशन लेस होने की वजह से जो मिट्टी जिस शेप में आनी चाहिए वो शेप नहीं ले पाएगी, जिसकी वजह से ईंट जो होगा हमारा यूजलेस हो जाएगा। द नेक्स्ट इज एल्यूमिना. जो नेक्स्ट कंपोनेंट होता है वो एल्यूमिना होता है, that is A L two O three. और A L two O three जो होता है ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट हमारे ईंट में मिलाया जाता है और ये प्लास्टिसिटी इंडेक्स को इंक्रीज कर देता है, मीन्स ये थोड़ा सा स्ट्रेंथ और टफनेस इसको प्रोवाइड करता है। और अगर इसकी मात्रा, एल्यूमिना की मात्रा पे, अ, आपके ब्रिक में ज़्यादा हो जाती है तो उसमें क्या होता है, जब बर्निंग की जाती है ब्रिक की, आपको पता है ब्रिक को ले जाकर भट्टी में जलाया जाता है जिसके बाद वो ईंट बनती है, तो वो ईंट जो होती है क्रैक्स हो जाती है, उसमें क्रैक्स डेवलप हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इज लाइम. लाइम जो होता है दैट इज 5% से कम मिलाया जाता है, हमेशा 5% से कम मिलाया जाता है, अ, लाइम होता है, और ये आपस में जो पार्टिकल्स होते हैं उनको जोड़ने का काम करता है। तो माइल जो होता है एज अ फ्यूजन इंग्रेडिएंट काम करता है और ये जो पार्टिकल्स होते हैं, आ, उनमें रिएक्शन करवाता है, ठीक है। और अगर इसकी मात्रा बढ़ जाती है तो शेप में जो होते हैं लूज इज शेप, जो शेप होता है परफेक्ट शेप, उसमें डिस्टॉर्शन हो जाता है। सो आपको समझ में आ रहा होगा जब कंपोनेंट्स के मिलाने में अगर हम ज़्यादा कम कर देते हैं तो शेप ही चेंज हो जाता है, कभी उसका कलर चेंज हो जाता है। तो next is iron oxide. The iron oxide, oxide formula is F E two O three. F E two O three को अगर हम फाइव टू सिक्स परसेंट मिलाते हैं, अगर ये क्या काम करता है फाइव टू सिक्स परसेंट, ये जो कलर होता है ईंट का जो कलर होता है रेडिश टोन होती है, वो प्रोवाइड करता है हमारा आयरन ऑक्साइड। और अगर इसकी मात्रा बढ़ जाती है सबसे पहले तो हार्डनेस और स्ट्रेंथ भी ये प्रोवाइड करता है, तो उसमें कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। एंड जो सबसे बड़ी बात है, जो ईंटा है उसकी कलर जो है वो डार्क ब्लू हो जाएगा, मतलब ईंट की कलर ही बिल्कुल से चेंज हो जाएगा। तो ये होता है iron oxide. The next is magnesia.
मैग्नीशिया की अगर मैं बात करूं, ये अबाउट 1% मिलाया जाता है। ये डिक्रीजेस श्रिंकेज और येलो टिंट जो ब्रिक में होता है वो प्रोवाइड करता है। तो अगर, और ये जो मेन इसका मैग्नीशिया का काम क्या होता है कि जो जिस मटेरियल से मिला होता है सॉफ्टनिंग ऑफ द रॉक, उसको सॉफ्ट करने का काम है, क्योंकि अगर जब तक सॉफ्ट नहीं होगा उसको हम किसी और शेप में ढाल नहीं पाएंगे। आप, इससे ही आपको पता चल जा रहा है अगर उसकी मात्रा बढ़ गई तो वो कुछ ज़्यादा ही सॉफ्ट हो जाएगा और फिर वो किसी भी शेप में ढलने लायक नहीं बचेगा। तो ये हो गए सारे composition of the brick. The next is classification of the brick. Brick को जो क्लासिफिकेशन किया जाता है वो कुछ, अ, क्राइटेरियाज हैं उनके बेस पर किया जाता है। First is water absorption, the second is strength. तो वाटर ऑब्जर्प्शन का मतलब ये होता है कि जो ब्रिक है वो कितना पानी अपने अंदर ले लेता है। तो यहाँ पर आपको चार टाइप के ब्रिक दिखते हैं, first class brick, second class brick, third class brick and fourth class brick. तो आपको समझ में आ रहा होगा फर्स्ट क्लास जो होता है सबसे अच्छा होता है, सेकंड क्लास उससे कम, थर्ड उससे कम, फोर्थ उससे कम। तो यहाँ पर अगर मैं ये देखूं फर्स्ट क्लास ब्रिक क्या होते हैं, सो फर्स्ट क्लास ब्रिक की अगर मैं बात करूं तो ये, यो जो BIS का मैंने स्टैंडर्ड साइज बताया है उसको बिल्कुल एग्जैक्टली फॉलो करते हैं। नाइनटीन is to nine into nine centimetre के शार्प एजेस होते हैं इनके, इनमें कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं होता है इनके एजेस में। और ये जो वाटर ऑब्जर्वेशन की बात की गई है तो वाटर ऑब्जर्वेशन ये जो करते हैं, वाटर ऑब्जर्वेशन जो इनका होता है not less than, not more than 20%, अपने वेट का 20% नहीं हो, से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन अभी वाटर की यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो वाटर जो होना चाहिए, जो आपका यहाँ पर वाटर की मैंने बात की है वाटर ऑब्जर्वेशन में, तो वाटर कौन सा वाटर होना चाहिए, क्योंकि वाटर भी बहुत टाइप के होते हैं। तो water should have 27 plus minus 2 degree Celsius में रखा जाना चाहिए फॉर 24 आवर्स। 24 आवर्स के लिए इस टेम्परेचर के वाटर, मतलब रूम टेम्परेचर के वाटर पर जब हम रखेंगे तब हमें वाटर ऑब्जर्वेशन वहां से मिलता है। तो वाटर ऑब्जर्वेशन उन, उसका जो वेट है उसके 20% से ज्यादा कभी भी पानी उसको सोखना नहीं चाहिए। The, now the strength is, strength की अगर मैं बात करूं तो स्ट्रेंथ इसकी जो होनी चाहिए 10 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, एक ईंट की स्ट्रेंथ। एंड इसका जो कलर होना चाहिए दैट इज रेडिश टोन होनी चाहिए। और जब इनको आपस में हम टकराएं तो मेटालिक साउंड इनका Okay, metallic sound इनसे प्रोड्यूस होना चाहिए। मेटलिक साउंड मतलब जैसे लोहे को जब हम मारते हैं ना, टन टन सी आवाज आती है, उसी से मिलती जुलती हुई आवाज आनी चाहिए। सो ये हो गया हमारे फर्स्ट क्लास ब्रिक का, अ, main classification. Now the second class brick की अगर मैं बात करूं तो सेकंड क्लास ब्रिक जो होता है ये स्टैंडर्ड साइज का होता है, बट इसमें कुछ कुछ इरेगुलरिटीज हो जाती हैं, जैसे शेप या कलर में बिल्कुल परफेक्ट नहीं होता 100%, और ये फुली बर्न्ड होते हैं और इनमें रिंगिंग साउंड भी आता है जब आपस में हम इन्हें टकराते हैं। बट इनको जब वाटर में एक घंटे के लिए हम डालते हैं तो ये अपने वेट का 1/4 से ज़्यादा ऑब्जर्व नहीं करना चाहिए पानी। तो मतलब वाटर एब्जॉर्प्शन की अगर मैं बात करूं सेकेंड क्लास ब्रिक की, तो ये नॉट मोर देन 22%, ये 22% कब है, 24 आवर्स के बाद है, ठीक है, ये 1 आवर के बाद है। देन स्ट्रेंथ की अगर मैं बात करूं, स्ट्रेंथ जो होता है वो 7 टू 7.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ये यूनिट्स ध्यान रखिएगा स्ट्रेंथ। नाउ द रेडिश, तो रेड से जब हम येलो की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर एक मिलता है ऑरेंज कलर, तो ये रेडिश ऑरेंज कलर का हो जाता है। और जब इसको आपस में टकराते हैं तो नॉट प्योरली मेटेलिक साउंड होता है, ठीक है, नॉट प्योर और लेस मेटेलिक साउंड, ठीक है, लेस मेटेलिक साउंड होता है इनमें। तो लेस मेटेलिक साउंड का मतलब ये होता है कि उतना परफेक्ट साउंड नहीं आता है जो फर्स्ट क्लास ब्रिक में आता था। Now the third class brick, third class brick की अगर मैं बात करूं तो ये इरेगुलर शेप में होते हैं, ठीक है, और इनकी फिनिशिंग भी ठीक नहीं होती है और ठीक से बर्न भी नहीं होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इनका रेडिश येलो टोन हो जाता है कलर। तो य-, अ, कलर जो होता है इनका येलोइश की तरफ बढ़ने लगता है और इनकी क्रशिंग स्ट्रेंथ जो होती है वो बहुत कम होती है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा क्वालिटी वर्क के लिए वैसे भी यूज नहीं किए जा सकते। तो वाटर ऑब्जर्प्शन की अगर मैं बात करूं सो वाटर ऑब्जर्प्शन इनमें होता है नॉट मोर देन 24%। नाउ स्ट्रेंथ की अगर मैं बात करूं, strength 3.5 newton per mm square. This is the least amount of the strength which a, a brick has bear. मतलब 3.5 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर वो मिनिमम स्ट्रेंथ है जो किसी भी ईंट की होनी चाहिए। ये, ये एक, ये पेपर में भी क्वेश्चन आ चुका है कि least amount, least strength of the brick, तो 3.5 होगा। Then this is reddish yellow, कलर में। एंड इनको जब हम टकराते हैं तो ठग साउंड आता है। ठग साउंड मीन्स इनको हम ऐसा बोल सकते हैं कि जब लकड़ियों को जब हम टकराते हैं आपस में, दो लकड़ियों को आपस में टकराते हैं तो जैसा साउंड आता है that is called the thud sound. Okay, next is fourth class brick. Fourth class brick का मतलब ये नहीं है कि वो क्वालिटी में कम होते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। केवल ये होता है कि वो ओवर बर्न हो जाते हैं, मतलब जल जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि उनका कलर काला सा हो जाता है, मतलब रेड से थोड़ा और ज्यादा जल जाते हैं तो वो डार्क कलर में हो जाते हैं ना। लेकिन स्ट्रेंथ उनकी हाई हो जाती है, इफिशियंसी हाई होती है। बस कभी-कभी क्या होता है इरेगुलर शेप के भी हो जाते हैं क्योंकि ज्यादा जल जाते हैं और कलर भी उनका डार्क हो जाता है, तो इसकी वजह से हम इनको फोर्थ क्लास ब्रिक में रखते हैं। तो ये हो गया हमारे, ये ओवर बर्न ब्रिक होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट इज कि on the basis of strength, अभी तो हमने वाटर ऑब्जर्वेशन के बेस पर किया, लेकिन on the basis of strength अगर मैं बात करूं तो यहां पर है ये क्लास है, this is strength and this is tolerance. Tolerance का मतलब ये होता है कि एक लेंथ होती है, मान लीजिए कि लेंथ जो, लेंथ में जो वेरिएशन आ सकता है वो कितना होता है, and this is water absorption. So water absorption यहां पर दिया हुआ है। तो H one, H two, F one, F two, M one, M two, L one, L two. तो हाई क्लास के H means high class, okay, F means first class, M is medium and L is lower. ठीक है, तो यहां पर हाई क्लास को भी दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। कैसे कि जैसे होता नहीं है कि ये लड़का बहुत अच्छा तो है लेकिन इसमें ये कमी है, तो वो एक छोटी सी कमी आ जाती है। तो वहां पर क्या, कहां पर कमी आती है, देखिए स्ट्रेंथ दोनों की 44 ही होती है न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, बट यहाँ पर जो टॉलरेंस होती है मीन्स उनके लेंथ में वेरिएशन, जो उनके डायमेंशन में वेरिएशन होता है, जो ये होती है ये प्लस माइनस थ्री परसेंट तक वेरी हम मान सकते हैं। यहाँ पर 8% हो जाता है, यहाँ पर थोड़ा सा वेरिएशन हो जाता है टॉलरेंस में, उनका जो लेंथ है या साइज है उसमें थोड़ा सा वेरिएशन हो जाता है, जिसकी वजह से ये सेकंड क्लास में आ जाते हैं। हाई क्लास वो भी कहलाते हैं बट थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं। वाटर ऑब्जर्वेशन दोनों का सेम रहता है 5%। Then next is first class brick. First class में भी दो स्ट्रेंथ तो ऑब्वियस सी बात है से-, सेम है, बट टॉलरेंस में बट वही डिफरेंस होता है 3 एंड 8 का, और जो वाटर ऑब्जर्वेशन है दैट इज 12%। देन मीडियम में भी Strength same but tolerance में 3 and 8 plus minus and water absorption 20% and lower में 3.5 स्ट्रेंथ दोनों की सेम है एंड टॉलरेंस में बहुत डिफरेंस है और वाटर ऑब्जर्वेशन 25%। यहाँ पर ये ध्यान रखिएगा 3.5 इज द मिनिमम स्ट्रेंथ, अ, जो किसी भी ईंट में हम प्रोवाइड करते, अ, किसी भी ईंट में होना चाहिए, दैट इज मिनिमम स्ट्रेंथ, इससे कम नहीं होगी। देन कुछ टेक्निकल टर्म्स हैं ब्रिक के बारे में, उनको हम लोग पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ये एक स-, ब्रिक है। तो ये जो बीच में होता है ना, ये जो कभी-कभी होता है ना, ये कंपनी का नाम लिखा होता है वहां पर छपा रहता है बीच में, तो उसको कहते हैं हम फ्रॉग, मेढक वाला फ्रॉग है ना, तो उसको हम लोग बोलते हैं फ्रॉग। वो बीच में कभी-कभी क्या होता है, कंपनी अपना नाम छाप देती है और उतना सा जगह खाली छोड़ देती है, तो वो कहलाता है फ्रॉग। फ्रॉग के दो काम होते हैं। पहला तो आपको ऑब्वियसली पता चल गया कि नाम छापने के लिए होता है, कि बहुत सारी कंपनियां होती है अपना नाम या ब्रांडिंग के लिए। दूसरा, जब हम ईंटे की दीवार बनाते हैं तो उसमें मसाला भरते हैं या मोर्टार भरते हैं, और उसकी वजह से जब उसके ऊपर कोई दूसरा ईंट रखा जाता है तो वो ईंट उससे बॉन्डिंग उस मसाले की वजह से बहुत अच्छे से कर लेता है। So second point is binding, और यही मेन रीजन होता है इस फ्रॉक को प्रोवाइड करने का। ये जो छोटा पार्ट है, ये जो छोटा पार्ट है यहां से यहां तक, दिस इज कॉल्ड हेडर, इसको बोलते हैं हेडर। और ये जो लंबा पार्ट है ये कहलाता है स्ट्रेचर। ये जो पूरा एरिया है, ये बड़ा वाला, ये कहलाता है स्ट्रेचर। और ये जो पार्ट है, ये वाला, ये पूरा पार्ट, ये सामने वाला, वो कहलाता है हेडर। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और ये पूरा एक ब्रिक है। तो हेडर और स्ट्रेचर आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो जो फ्रॉग, फ्रॉग की यहाँ डेफिनेशन दी हुई है, मैंने आपको समझा ही दिया है। हेडर भी मैंने आपको समझा दिया है, जो उसका, आ, सामने का पार्ट होता है that is header, and stretcher जो उसका लंबा वाला पार्ट होता है that is stretcher. Then course की अगर मैं बात करूं तो horizontal layer of the brick stone, मतलब जब दीवार हम बनाते हैं तो पूरी एक जो दीवार की पूरी लेंथ होती है वो कहलाती है एक कोर्स। और हेडर कोर्स का मतलब होता है जो दीवार हमारी बनी, अगर हम सामने से उस दीवार में देख रहे हैं तो वो हेडर ही हेडर दिख रहे हैं, तो वो कहलाता है हेडर कोर्स। मैं अभी फिगर के थ्रू आपको दिखाता हूं। ये देखिए यहाँ पर ये हेडर है और ये हेडर कोर्स है, मतलब ये देखिए आपको हेडर यहाँ पर दिख रहा है, ये हेडर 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 है, ये भी हेडर है, ये भी हेडर है। लेकिन यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये देखिए स्ट्रेचर कोर्स, ये स्ट्रेचर है, ये स्ट्रेचर है, ये स्ट्रेचर है, ये स्ट्रेचर है। तो ये जहां पर हेडर ही हेडर दिखते हैं वो कहलाता है हेडर कोर्स, एंड स्ट्रेचर जहां पर दिखते हैं that is called stretcher course. Okay, next, तो वही स्ट्रेचर कोर्स भी मैंने आपको हेडर के साथ समझा दिया। नेक्स्ट इज बॉन्ड। बॉन्ड आपको पता है जब आपस में द-, दो इंडिविजुअल को टाइड किया जाता है आपस में जोड़ने के लिए, that is called bond. Then होते हैं क्वींस। क्वींस वो स्टोन, वो स्टोन या वो पत्थर ईंट के ही होते हैं जिनको हम काट के किसी और शेप में करते हैं और कॉर्नर पे लगाते हैं। आपने देखा होगा कि दीवार बनती बनती आ रही, कॉर्नर पे आधे ईंट की जगह है तो हमने काट के लगा दिया, तो वो कहलाता है क्वींस। अभी मैं आपको समझाऊँगा, दो तरह के कॉर्नर्स होते हैं, किंग कॉर्नर, क्वींस कॉर्नर, दोनों मैं आपको समझाऊँगा। Then the bat, it is the portion of the brick cut across the width, width के अक्रॉस कट किया जाए, मतलब जैसे ये लंबी पूरी, अ, ब्रिक है हमारी और इसको हम यहाँ से ऐसे कट कर दें, है ना, तो ये कहलाएगा, अभी मैं आपको फिगर के थ्रू बैट भी समझा दूँगा, यहाँ से कट कर दिया जाए तो ये कहलाएगा bat. Then the closure, closure is the portion of the brick such as the manner when the long, uh, remain face cut, मतलब लंबी ब्रिक है मान लीजिए, उसको लंबे से काट दिया जाए, मतलब ऐसा मान लो ब्रिक है, इसको ऐसे यहाँ से कट कर दिया जाए तो ये कहलाएगा क्लोजर। फिगर के थ्रू अगर मैं आपको समझाऊँगा तो queen closure, king closure and bevelled closure, तो ये कुछ टाइप के क्लोजर्स होते हैं। मैं आपको फिगर के थ्रू देखिए समझाता हूँ। तो ये है हमारे पास that is king closure. King closure आपको समझ में आ रहा है, ये एक ब्रिक है, इसमें ये कट किया गया, मतलब एक शार्प एज कट किया गया, that is called king closure. Then bevelled closure मतलब एक कॉर्नर से दूसरे क-, इसके मिडिल से, इसके मिडिल से, हेडर के मिडिल से इसके कॉर्नर तक कट किया गया, that is called bevelled closure. Okay, and the next is ये बैट है जो मैंने अभी आपको बताया था, that is bat. Okay, bat. तो हाफ बैट मतलब एक ईंट को अगर बीच से कट कर दिया गया तो ये कहलाता है हाफ बैट। और क्वींस का मतलब क्या हुआ, लंबे लंबे में काटना है, मतलब ईंट को बीच से तोड़ना, मतलब ऐसे वाले वर्टिकली, ये जिस शेप में है क्वींस क्लोजर, मतलब लंबाई से काटना है, बी बाई टू करना है, एल बाई टू नहीं करना है। इसमें बैट में एल बाई टू करना है, इसमें बी बाई टू करना है। ओके, विड्थ को आधा करना है। क्लियर हो गया होगा आई थिंक आपको। द नेक्स्ट इज कुछ टाइप के बॉन्ड्स होते हैं ब्रिक में कि उनको जोड़ने के तरीके आपने देखे होंगे, बहुत सारे दीवालों को अलग-अलग तरीके से जुड़े होते हैं, कभी पर, अ, लंबे लंबे से दिख रहे हैं, कहीं पर पतला दिख रहा है, कहीं पर डबल ब्रिक लगे हुए हैं, तो उन्हीं को हम समझने की कोशिश करेंगे किस टाइप के होते हैं। तो पहला होता है that is stretcher bond. Stretcher मैंने आपको समझाया था, जो लंबा वाला पार्ट होता है किसी ब्रिक का, that is called stretcher. Stretcher का मतलब ये होता है, यहाँ पर आप इस वॉल को फिगर में भी देख सकते हैं कि आपको ऐसा ईंटें सेट करनी है कि सामने से आपको केवल स्ट्रेचर ही दिखे। ये देखिए यहाँ पर स्ट्रेचर ही दिख रहा है, ये स्ट्रेचर ही दिख रहा है, ये वाला पोर्शन जो है ये है हमारा हेडर, लेकिन ये नहीं दिख रहा है, ये स्ट्रेचर ही दिख रहा है, that is called stretcher bond. Next is header bond. ये देखिए आपको इस, इस पूरे फिगर में केवल हेडर ही हेडर दिख रहे हैं, है ना, तो ये कहलाता है हमारा हेडर बॉन्ड, मतलब ईंटों को बगल में ऐसे रखा गया है कि सामने साइड हेडर है। द नेक्स्ट इज English bond. English bond का मतलब ये होता है कि इस टाइप का बॉन्ड की हेडर और स्ट्रेचर बॉन्ड एक के बाद एक, एक के बाद एक रखे जाएँ, और ये जो होता है ये स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होता है, ये सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड में से एक होता है। मैं फिगर के थ्रू अगर आपको दिखाऊं, ये देखिए इस फिगर में आपको समझ में आ रहा होगा कि देखिए इसमें ये हेडर, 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 ये पूरी लाइन जो है ये हेडर की है और ये पूरी लाइन जो है वो स्ट्रेचर की है। समझ में आ रहा है? फिर ये स्ट्रेचर की है, फिर ये हेडर की है, फिर ये स्ट्रेचर की है और फिर ये हेडर की है। तो ये अल्टरनेट जब हम लगाते हैं ये कहलाता है हमारा स्ट्रेचर, अ, इंग्लिश बॉन्ड। और ये आपको मैंने क्या बताया, सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड्स में से एक होता है। The next is Flemish bond. Flemish bond जो होता है ये एक ऐसा टाइप का बॉन्ड होता है जिसमें अल्टरनेट हेडर और स्ट्रेचर लगाए जाते हैं। हेडर और स्ट्रेचर को अल्टरनेट लगाया जाता है। ये दो टाइप के होते हैं, डबल फ्लेमिश बॉन्ड और सिंगल फ्लेमिश बॉन्ड। तो यहाँ पर आपको फिगर में दिख रहा होगा, ये है हमारा फ्लेमिश बॉन्ड, जो लेफ्ट हैंड साइड में आपका फिगर दिख रहा है, ये है हमारा फ्लेमिश बॉन्ड। तो देखिए यहाँ स्ट्रेचर, ये हेडर, फिर स्ट्रेचर, फिर हेडर, ये हेडर, स्ट्रेचर, हेडर, स्ट्रेचर, तो इस टाइप में आपका दिख रहा है। ये है हमारा इंग्लिश बॉन्ड। दोनों का कंपैरिजन बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैंने फिगर साइमल्टेनियसली दे दी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हेडर स्ट्रेचर साथ में लगे हुए हैं। यहाँ पर एक लाइन पूरी स्ट्रेचर की है और एक लाइन पूरी हेडर की है। तो ये, और बॉन्ड मजबूत कौन सा ज्यादा होता है, English bond is more strengthful. Now the comparison between the, uh, stretcher Flemish bond. Bond is stronger than the Flemish bond. Obviously बात है, स्ट्रॉन्गर है। The Flemish bond gives more plus experience than the bond. Flemish bond देखने में अच्छा होता है ना, बहुत जगह पर बॉन्ड ही आपको दिखता है, वो काफी अट्रैक्टिव होता है। तो फ्लेमिश मोर प्लीजिंग अपीयरेंस, मतलब कभी-कभी आपने देखा होगा कि बहुत सारी जगहों पर ऐसा भी हो जाता है कि फ्लेमिश बॉन्ड को वो नहीं किया जाता है, पुताई भी नहीं की जाती है और ईंट सामने से दिखते रहते हैं, तो वो भी अच्छा होता है। Then next is broken bricks can be used in the form of the bat in the Flemish bond. आपने फ्लेमिश बॉन्ड में क्या होता है कि जो टूटे हुए ईंटें होते हैं उनका भी यूज हो जाता है बहुत अच्छे से। तो फ्लेमिश बॉन्ड में हमारे ईंटों का भी यूज काफी अच्छे से हो जाता है, जिसकी वजह से ईंटें बर्बाद नहीं होती हैं, है ना। ले-, और मोटार लेकिन उसमें ज्यादा लगता है, ठीक है। और construction with Flemish bond required great skill. Flemish bond में जो मिस्त्री लगते हैं वो थोड़े से स्किल्ड होने चाहिए, उन्हें पता होना चाहिए कि कब फ्लेमिश बॉन्ड कहाँ पर हेडर लगाना है, कहाँ पर स्ट्रेचर लगाना है और अंत में जब खत्म होने वाला है तो वहाँ पर क्या लगाना है। इंग्लिश बॉन्ड में क्या है, एक पूरी लाइन में स्ट्रेचर लगाना है, मतलब दो ईंटों को ऐसे लगाना है और एक फिर अगली वाली लाइन में ईंटों को ऐसे लगाना है, तो वो तो कोई भी लगा देगा। बट फ्लेमिश बॉन्ड में ऐसा नहीं होता। फ्लेमिश बॉन्ड में हमें ऐसे आदमी चाहिए जो उसके लिए एक्सपर्ट है, ठीक है। The next is garden wall bond. Garden wall bond आपको नाम से ही पता चल रहा है, ये गार्डन के लिए बनाई जाती है। बहुत ज़्यादा इसमें ऐसा नहीं बनाया जाता है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ की ज़रूरत हो, ठीक है। और ये एक ईंट की ही दीवार होती है, ठीक है, और इसकी हाइट दो मीटर से ज़्यादा हम नहीं रखते हैं, ठीक है, टू मीटर से ज़्यादा नहीं रखते हैं और ना ही इसमें और आ, बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ की हमें ज़रूरत नहीं होती है, तो हम इसलिए इंग्लिश बॉन्ड भी नहीं बनाते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे गार्डन वॉल ऐसे भी होते हैं जिनमें एक ईंटों को जगह छोड़ भी दी जाती है, बीच बीच में छोड़ी जाती है हवा आने जाने के लिए, तो वो इसीलिए होता है गार्डन वॉल में, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है गार्डन वॉल में स्ट्रेंथ की। नेक्स्ट, ये कुछ इस तरह से होता है, आप देख रहे होंगे ये फ्लेमिश गार्डन वॉल है। दो तरह की होती है, English garden wall and Flemish garden wall, तो ये इस टाइप की है, ठीक है, तो ये फ्लेमिश वॉल है। Next is zigzag bond. Zigzag bond कुछ इस तरह से होता है, इसमें ईंटों को ऐसे जिग जैग पाथ में लगाया जाता है। आपने देखा होगा कि बहुत सारे गांव में जो पुराने समय में ईंटों की रोड बनती थी वो इसी फॉर्म में बनती थी, या फिर कहीं बहुत जगह पर जहाँ पर मिट्टी कीचड़ बहुत ज़्यादा हो जाता है वहाँ पर इसी जिगजैग फॉर्म में ईंटों को लगाया जाता है। So that is called the zigzag bond. तो ये हमारे पूरे ईंट Bricks के बारे में एक छोटा सा इंट्रोडक्शन था। I think आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको किसी भी तरह का सजेशंस हो या कुछ और टॉपिक्स भी आपको कवर करवाने हो तो आप मुझे बता सकते हैं। So thank you, good bye, take care.